बेलकम टू एन कुक अगर आप पनीर की बार बार ओही सब्जियां खाकर बोर हो गए हैं तो बनाते हैं पनीर कोफता ला जबाब स्वाद के साथ तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो पनीर कोफता बनाने के लिए हम ले लेते हैं 250 ग्राम पनीर सबसे पहले इसको ग्रेट करेंगी सबसे पहले इस तरीके से कर्दू कस कर लेते हैं तो यह हमारे घर का बना हुआ पनीर है इसलिए इसमें गी की मात्रा बहुत अच्छी है तो इसलिए थोड़ा इसे कर्दू कस करने में प्रोब्लम हो रही है क्योंकि अभी यह फिरिज का रखा हुआ है लेकिन आप थोड़ा सापधानी से करेंगे तो बहुत आराम से हो जाएगा अगर आप अपने घर के बने पनीर से पनीर कोक्ता बना रहे हैं तो उसका टेस्ट डियल में बहुत अच्छा आता है तो पनीर तो हमारा कदू कस हो गया है अब हम आगी का प्रोस्स करते हैं अब हम हम ले लेते हैं एक बड़ा चमच मिल्क पावडर दो चमच कॉर्ण फ्लोप अब इसमें डालेंगे आधा चमच नमक और आधा चमच गरम मसाला अब सभी चीजों को हां से मैस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमें एकदम से चिकना डो बनाना है तो इसे बहुत अच्छे से हमें मैस करना है इस तरीके से हाथेली से गिशते हुए तो हमने पनीर कोपता बनाने के लिए दो को एकदम से चिकना बनाकर तैयार कर लिया है अब हम इसके चोटे-चोटे से गोले बनाएंगे इस तरीके से हम गुलाब जामून बनाते हैं थोड़ा साइज की बनां कर त्यार करेंगी तॉ हमने बराबर साइज की लुईयां बना कर तैयार कर लिए यानि कि एक नीवू की साइज की अब इनको थोड़ा सा हतेली पर रखे एक तरीके से चिकना कर लेंगी तो एक्दम से हमें गुलाब जामुन की तरह चिकना बनाना है उसे रखते जाएंगे । इसी तरीके से हमें सारे बना लेने हैं तो 250 ग्राम पनीर से हमारे 12 पनीर के गोली बनकर तयार है परस थोड़ा सा ध्यान रखना है इनको एक दम से चिकना बनाना है ताकि शेक्टे टायम भटे नहीं तो चली अब हम इसके लिए ग्रेवी बना कर तयार करेंगी इसकी ग्रेवी बनाने के लिए हम लेंगे एक मीडिय तो बीए टुकडा 8-10 लॉंग 8-10 काली मिर्च और एक इलायकि तो सारी चीजेओं को बाराइक पीशने कर तयार करेंगी करीब 2-3 चंबाज पानी डालकर बारिक पेश्ट बना कर तयार करेंगी तो हमारा पेश्ट बहुत अच्छा बनकर तयार करेंगी यार हुआ है तो आपन यार हुआ है तो हम इस तरीक इस तरीकी का बारिक ड़ल सकता है इसे रख सबी टेम करते हैं तो गैस पर कड़ाई को गर्म होने के लिए रख दैंगी तो कड़ाई हमारी हलकी गर्म हो चुकी है तो अधि डालarina लेते हैं और अध्य गैस का फिलेम मीडियम कर देंगे और पनीर कोफता फ्राइए करते हैं पनीर कोफता लो फिलेम पर बिल्कुल नहीं शेकने हैं इन्हें में मीडियम टू हाई पर शेकना है अफुंब इसे चलाते रहेंगे ताक ही सारे कोफते एक सार शेकर तयार है तो पनीर कोफते को symbi हमें रसकुली की तरह सेखना है बस इतना द्हान रखना रखना रसकुलीकों हम लो फिलेम पर शेकथे हैं और इन्हें मेडियम टू हाई पर सेखना है तो पनीर कोपता तो हमारे बहुत अच्छी सिक्कर तयार है तो अब हम गैस का फ्लेम लो कर देते हैं और इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं तो कड़ाई में जितना भी एक्ष्ट्रा वायल था वो हमने निकाल दिया है अब हमने कड़ाई में सिर्फ दो बड़े चमबाच ओल रहने दिया है तो अब इसमें डाल देते हैं आदा चोटा चमबाच जीरा अब जो हमने ग्रेवी के लिए पेश्ट बनाके रखा था बोवी इसमें डाल देते हैं तो ग्रेवी वो में तब तक भूनना है जब तक की इसका ओयल सेप्रेट ना होने लगे तो ग्रेवी लगवग हमारे भून कर तयार है अब हम करेंगे स्पाइस का यूज अब ले लेते हैं एक छोटा चमबाच हल्दी पावडर एक छोटा चमबाच कस्मीरी लाल मिर्च प पावडर एक छोटा चमबाच धनिया पावडर नमक अपनी टेस्ट के अकॉड़े मसालों को थोड़ा सा और पूल लेंगे दो से तीन मिनट के लिए तो हमारे मसाले भी बहुत अच्छे बुन कर तयार है तो अब हम इसमें डाल देते हैं बन थाड ग्लास पानी तो सबसे लास्ट में डालेंगे आदा चमबाच गरम मसाला पावडर इसको मिक्स कर देए और 10 मिनट क्रेवी को पकने देते हैं गयस का फिलेंड लो रखेंगे तो ग्रेवी को पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं अब हम इसे चेक करेंगे तो ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी करीब एक चमच डालेंगे कसूरी मेती तीन से चार मिनट के लिए इसे और ढख देंगे ताकि इसके अंदर सारे मसाले एब्जॉर्ब हो जाएं तो तीन से चार मिनट हो गए हैं इसके अंदर बहुत प्यारी खुस्पू आ रही है तो गैस को आफ कर देंगे और इसे सर्फ कर करते समय इसके ऊपर डालेंगे फ्रेश क्रीम तो बहुत स्वादिस्ट पनीर के कोपते बनकर तयार है तो आप इसे चावाज चपाती अनान के साथ सर्फ कीजिए तो आप अपने ही चैनल को लाइक शेयर वाद सब्सक्राइब जरूर कीजिए फिर मिलते हैं किसी स्वादि स्वादिस्ट प्रक टेख्यों आप अप तब की लिए बाइ